तो कैसे दोस्तों, जैसे कि मैंने आपको पिछला वीडियो बनाया था कि कैसे साहिल चौधरी को उसके घर हरियाणा फरीदाबाद से उठा लिया गया और बहुत से लोग उसके बाद ये कह रहे थे कि नहीं, उसको मुंबई में ही पकड़ लिया गया था। जब वो मुंबई गया था, विभोर आनंद के साथ उसने सेशन किया था, तभी जब वो अपने घर के लिए वहां पे आ रहा था तो मुंबई में उसको पुलिस ने हिरासत में ले लिया। अब देखो यार, ये चीज ऐसी है, बहुत लोगों को क्लैरिटी नहीं है कि पूरा विषय क्या हुआ है। साहिल चौधरी सही में गिरफ्तार हुआ है, नहीं हुआ है, कैसे हुआ है, क्या पूरी साजिश है, कैसे सारी चीजें रन की गई है। तो मैं ये एक क्लैरिफिकेशन देने के लिए आपको ये वीडियो बना रहा हूं और पूरी चीजें बताऊंगा कैसे क्या हुई जो उनके भाई ने बताई है। तो आपको बता दूं, साहिल चौधरी बिल्कुल मुंबई गए थे, वहां पे तीन दिन रहे। तो दोस्तों जब ये परसों साहिल पहुंच जाता है फरीदाबाद अपने घर, तो कल इनको मुंबई पुलिस पहुंचती है और फिर उसके बाद हिरासत में लेती है। लेकिन अब क्या होता है पूरा मैं आपको बताऊं। साथ में जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि इनको जैसे कि अगर आपको कोई पकड़ना है तो बिल्कुल आपको अपनी सिटी की पुलिस को बताना पड़ेगा, नहीं तो जो सही तरीका है वो ये है कि जो पुलिस आएगी, अगर आपके सिटी में आ रही है दूसरी स्टेट की पुलिस, तो उनका ज्यूरिडिक्शन नहीं होता। तो इसके लिए या तो उन्हें कोर्ट से लेना पड़ेगा या फिर वहां की जो पुलिस है वहां से अनुमति लेनी पड़ेगी, और अगर वो इजाजत देते हैं तो फिर गिरफ्तारी है, कुछ इन्वेस्टिगेशन हो सकती है। तो यहां पे जैसे कि बताया गया है कि दो हरियाणा के पुलिस वाले भी आए थे साहिल के घर पे, यानी कि क्राइम ब्रांच के पुलिस वाले थे और दो हरियाणा के पुलिस वाले भी थे। और वो साहिल के घर पहुंचते हैं जहां पे वो जिम करते हैं, और उसके बाद साहिल और उनके भाई वहां पे उपस्थित थे और फिर उनको कहा जाता है कि भाई आपके खिलाफ कंप्लेंट की गई है, और पूछने पे कि किसने की है तो वो कोई नाम या जानकारी नहीं देते, वो सिर्फ ये बोलते हैं कि एक लेडी है और उनका एक लॉयर है, उन्होंने आपके खिलाफ कंप्लेंट की है कि आपने एक वीडियो बनाया था पॉलिटिशियन के खिलाफ। तो कौन वो पॉलिटिशियन है आप यहां पे समझ सकते हो, और कौन वो पॉलिटिकल पूरा एक प्रेशर बनाया जा रहा है, जो लोग आवाज उठा रहे हैं सुशांत सिंह राजपूत के लिए, उनकी आवाज को कैसे दबाया जा रहा है। तो दोस्तों ऐसा भी नहीं है कि मुंबई पुलिस इनको सीधे फिर उनके घर से उठा के लेके जाती है। पहले ये हरियाणा का जो इनका पुलिस स्टेशन है, इनका एरिया का, वहां पे जाया जाता है, वहां पे पूरी प्रोसीडिंग होती है जो भी सारे होते हैं। और जैसे कि इनका भाई जिम संभालता है तो इस वजह से वो नहीं जाता है, लेकिन इनके पिताजी जो साहिल के पिताजी हैं वो वहां पे जाते हैं, मुंबई गए हैं। और जैसे कि इनको बताया गया था कि साहिल का जो खर्चा है वो ये उठाएंगे, बाकी कोई भी आना चाहे वो अपने खर्चे से मुंबई आ सकता है। तो ये पूरी एक चीज कही गई है। तो इनके पिताजी गए हैं वहां पे मुंबई उसके साथ रहने के लिए। अब देखो ये कहा गया है कि इन्वेस्टिगेशन फर्दर आपके ऊपर आरोप लगा और आपकी बेल हो जाएगी, इसमें कोई इतना घबराने की बात नहीं है जो कहा गया था इनको। बट समझने वाला दोस्तों सवाल यह, आखिर आपने गिरफ्तार किया ही क्यों है पहले लेवल पे? आपको मतलब ऐसा क्या प्रेशर आ जाता है कि आप दूसरी स्टेट में पहुंच जाते हो एक यूट्यूबर को गिरफ्तार करने के लिए? ऐसा क्या प्रेशर आ जाता है? ये सवाल बनता है दोस्तों कि इतना बड़ा सुशांत सिंह राजपूत की मृत्यु होती है, इतनी बड़ी साजिश होती है, इतनी सारी चीजें रन होती है, साठ दिन तक आप एक व्यक्ति को गिरफ्तार नहीं कर पाते अपनी स्टेट अपनी सिटी में मुंबई में, लेकिन आप दूसरी स्टेट दूसरी सिटी पहुंच जाते हो इतनी आनन बानन में कि भाई कैसे भी उसको गिरफ्तार करना है। क्यों? क्योंकि वो बातें बोल रहा है। क्योंकि आज मैं बातें बोल रहा हूं, कल को ये मुझे गिरफ्तार करेंगे, कल को कोई तीसरा यूट्यूबर है उसको गिरफ्तार करेंगे, और ये सारे यूट्यूबर्स की आवाज ऐसे दबा देंगे जिससे कि जो आम पब्लिक है, जिनको इंफॉर्मेशन का सोर्स मिलता है, जिनमें मोटिवेशन जागता है, इसके बाद वो दब जाए। तो दोस्तों ये डराने की भी एक प्रक्रिया है।
कि बाकी यूट्यूबर्स जो इस विषय में बात कर रहे हैं, मांग उठा रहे हैं, वो डर जाए। जो इतना बेबाक तरीके से बोल रहे हैं महाराष्ट्र सरकार के खिलाफ, जो आगे आके बात कर रहे हैं कि कैसे मुंबई पुलिस ने यहां पे पूरा एक एक ये रन किया है इस साजिश को, इन सबूतों को मिटाने के लिए, उनकी आवाज कैसे नहीं दबाई जाए, ये पूरी एक साजिश रन की जा रही है। और ये कौन कर रहा है, ये सबसे बड़ा सवाल है दोस्तों। ये कर रही है महाराष्ट्र सरकार, जो आज साहिल चौधरी को गिरफ्तार कर लिया गया है। प्रेशर बनना जरूरी है, बिल्कुल। हैशटैग ट्रेंड हो रहा है, वैसे तो हो रहा है रिलीज साहिल चौधरी, लेकिन दोस्तों समझने वाली चीज है, ये हैशटैग होते रहने चाहिए ट्रेंड। आज साहिल चौधरी है, कल को आप होंगे, मैं होऊंगा, कोई भी हो सकता है। तो यार ये चीज नहीं होनी चाहिए कि सत्ता में बैठे हुए लोग अपनी पावर का गलत उपयोग करें, दुरुपयोग करें। जिन लोगों से ये वोट मांगते हैं उनको देखो, वोट मिलने के बाद उनके लिए तो इनकी कोई इज्जत रह ही नहीं जाती। आप समझ रहे हो। कंगना रानावत ये तो अभिनेत्री थी, मुंबई महाराष्ट्र में इसका भैया बिल्डिंग को तोड़ दिया जाता है। तो आप समझ सकते हो कि सत्ता का जो नशा है, जो गुंडागर्दी है, ये सर चढ़ के किनके बोल रही है। और ऐसे लोगों को अगर दबाया नहीं गया, ये पब्लिक, देखो यार आप कितने सत्ता में रहो, आप कितने पैसों की पावर रख लो, लेकिन जो पावर पब्लिक गैदरिंग की है ना, वो चीज को ये नहीं दबा सकते। तो यार पब्लिक का एकजुट होना बहुत जरूरी है, यूनिटी बनना बहुत जरूरी है। अगर आज यूनिटी नहीं बनी, अगर आज आपने उन यूट्यूबर्स को सपोर्ट नहीं किया, दोस्तों मैं आपको बोलूंगा छोटे से छोटा यूट्यूबर को भी सपोर्ट करने का समय है। क्यों? क्योंकि देखो बहुत से लोग जोखिम उठा रहे हैं और बहुत से लोग बेबाक तरीके से बोल रहे हैं। ऐसे धूर्त लोगों के लिए जो आगे बढ़ के मतलब क्या किए हैं सुशांत सिंह राजपूत के पूरे केस को क्या करने की इन्होंने कोशिश की है, उनके खिलाफ अगर कोई यूट्यूबर बोल रहा है, दस हजार सब्सक्राइबर है, पंद्रह हजार सब्सक्राइबर है, मैं बहुतों को देख रहा हूं और कुछ ने तो अपने सब्सक्राइबर हाइड हाइड कर रखे हैं, लेकिन आपको सपोर्ट करना बनता है, क्योंकि यार कल को उनको जेल में डाल दिया जाएगा, आपको पता भी नहीं लगेगा कि कब, मतलब आंखों आपकी नजर ही नहीं पड़ेगी और उनको जेल में डाल दिया जाएगा। ये ये स्थिति पैदा कर दी जाएगी। साहिल चौधरी तो बड़ा यूट्यूबर बन चुका है, इस वजह से आपको पता है, मुझे पता है कि भैया उसको लेके गए, बट ऐसे बहुत से छोटे यूट्यूबर्स हैं, उनके साथ ये क्या करेंगे। तो दोस्तों यार आगे आना है, आवाज उठानी है ऐसे लोगों के न्याय के लिए, नहीं तो ये बहुत कर देंगे। और बिल्कुल यार हैशटैग ट्रेंड होना चाहिए कि साहिल चौधरी को रिलीज करो, क्योंकि आप सत्ता का गलत दुरुपयोग नहीं कर सकते। तो यार दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। I hope कि आपको चीजें समझ में आई होंगी। रिपब्लिक को टैग करो यार, रिपब्लिक इस विषय पे बात करे कि कैसे साहिल चौधरी को उठा लिया गया। तो यार दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आप मेरे को फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा पे डी एम कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं। ओ एस के डी मेरा यूजर नेम है। जय हिंद।